Good morning all of you. Today we are going to learn about the Bodh Dharm के सिद्धांत। हमने इससे पहले फर्स्ट वीडियो में बौद्ध धर्म की कुछ बेसिक जानकारी के बारे में पढ़ा था। अब हम उसके कुछ आगे पढ़ेंगे। बौद्ध धर्म के सिद्धांत अपने अनुयायियों के लिए चार नियम पेश किए gautam buddha ने। आर्य सत्य हैं जैसे कि दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोधगामी प्रतिपदा। अष्टांगिक मार्ग का प्रतिपादन किया। जैसे कि हम जानते हैं कि अष्टांगिक मार्ग को अष्टविध साधन के नाम से जाना जाता है। यह अष्टांगिक मार्ग इस प्रकार है: सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति तथा सम्यक समाधि। बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य nirvana की प्राप्ति करना है। दस शील, nirvana को सरल बनाने के लिए बुद्ध ने दस शीलों का भी प्रतिपादन किया, जो कि इस प्रकार है। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, प्रायधन का लोभ ना करना, नशे का सेवन ना करना, स्त्रियों से दूर रहना, दुराचार से दूर रहना, असमय भोजन ना करना, सुगंधित पदार्थ वर्जित तथा आभूषणों का त्याग करना। gautam buddha ने तीन रतन, बुद्ध के तीन रतन हैं, जैसे कि बुद्ध, धम्म और संघ। बौद्ध धर्म ईश्वर और आत्मा को नहीं मानता है। बुद्ध ने अपने उपदेशों का प्रचार पाली भाषा में किया। बौद्ध धर्म के समय में बुद्ध की चार संगति हुई, जो कि इस प्रकार हैं। क्रमशः प्रथम बौद्ध संगति राजगृह में हुई। इसका समय चार सौ तिरासी ईसा पूर्व था और इसके अध्यक्ष महाकश्यप थे और ये अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। द्वितीय बौद्ध संगति वैशाली में हुई। इसका समय तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व था। इसके अध्यक्ष सावकामी थे और इस और ये कालाशोक के शासनकाल में हुआ। चतुर्थ बौद्ध संगति कुंडलवन, जो कि जम्मू कश्मीर में है, ईस्वी के प्रथम शताब्दी में हुआ। वसुमित्र या अश्वघोष इसके अध्यक्ष हैं और ये कनिष्क के शासनकाल में ये संगति हुई। चतुर्थ बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म की हीनयान एवं महायान संप्रदाय में बट गया। बौद्ध साहित्य, बौद्ध धर्म के नियमों का संग्रह अर्थात बौद्ध धर्म के सबसे प्राचीन ग्रंथ त्रिपिटक हैं, जो कि इस प्रकार हैं: विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक। विनय पिटक जो है बौद्ध धर्म के नियमों का वर्णन करता है। सुत्त पिटक जो है धार्मिक विचारों एवं वचनों का संग्रह है। अभिधम्म पिटक बौद्ध दर्शन का वर्णन करता है। सोलह महाजनपदों का वर्णन अंगुत्तर निकाय में है। जातक में बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाओं का वर्णन किया गया है। बंगाल के शिव शासक शशांक ने बोध वृक्ष को कटवा दिया था। महायान शाखा के अंतर्गत बुद्ध की पहली मूर्ति बनी तथा बुद्ध को ईश्वर के रूप में पूजा जाने लगा।
यह वीडियो विभिन्न प्रकार के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही सहयोग है। Thank you for watching this video. Please like, subscribe और शेयर ज़रूर करें। कमेंट करना ना भूलें। Thank you for watching this video.